आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे आपके December 2023 के रिवैल्यूएशन के result के बारे में। जिन भी स्टूडेंट ने रिवैल्यूएशन का फॉर्म भरा था उनके लिए एक गुड न्यूज़ है, क्योंकि इग्नू की तरफ से आपके लिए रिवैल्यूएशन की result की फर्स्ट अपडेट जारी कर दी गई है। तो आज की वीडियो काफ़ी IMPORTANT है। आज की वीडियो में हम रिवैल्यूएशन के बारे में ही बात करेंगे, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें और अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और आप इग्नू के स्टूडेंट हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो आप इस समय जो स्क्रीन पर देख पा रहे हैं रिवैल्यूएशन result December 2023, और December 2023 का आप जानते हैं कि theory exam आपके लिए डिक्लेयर किया जा रहा है। अभी भी काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका theory exam का जो result है वो कंप्लीट नहीं हुआ है, लेकिन जिन भी स्टूडेंट का कंप्लीट हुआ है, अगर उनको लगता है कि उनका जो theory exam result है उसमें उनको सही मार्क, मार्किंग उनकी नहीं की गई, उनको सही मार्क्स नहीं दिए गए, तो उनके पास मौका है कि वो रिवैल्यूएशन का फॉर्म भर सकते हैं। जिन भी स्टूडेंट ने रिवैल्यूएशन का फॉर्म भरा था, आप जानते हैं कि जनवरी में आपका जो result है उसकी फर्स्ट अपडेट जारी कर दी गई थी। तो जिन भी स्टूडेंट को ऐसा लगा था उन्होंने रिवैल्यूएशन का फॉर्म भरा था और रिवैल्यूएशन के result की आपके लिए फर्स्ट अपडेट जारी कर दी गई है। अभी भी अगर आप चाहें तो रिवैल्यूएशन का फॉर्म भर सकते हैं, क्योंकि रिवैल्यूएशन जो होता है उसमें आपको मौका दिया जाता है कि आपकी जो कॉपी, आपकी जो आंसर शीट है उसको एक बार फिर से चेक किया जाएगा। रिवैल्यूएशन आप किसी भी थ्योरी सब्जेक्ट का भर सकते हैं, यानी कि थ्योरी सब्जेक्ट जो है जिनका आपने theory exam दिया है उनका आप रिवैल्यूएशन का फॉर्म भर सकते हैं सेवन फिफ्टी रुपीज़ पर सब्जेक्ट के हिसाब से फीस पे करके। इसमें कंडीशन सिर्फ यही है कि जिस दिन आपका theory exam का result आया है उसके 40 दिन के अंदर आपको रिवैल्यूएशन का फॉर्म भरना होता है। इसका मतलब ये है कि अगर आपका ए आपका मान के चलिए कि आपका 1 फरवरी 2024 को किसी सब्जेक्ट का result आया, तो उसका मतलब ये है कि अगर आप उसको उस सब्जेक्ट का theory exam का रिवैल्यूएशन का फॉर्म भरना है तो आपको उसके 40 दिन के अंदर यानी कि लगभग 10 या 12 मार्च 2024 तक उसका रिवैल्यूएशन का फॉर्म भरना होगा अगर आप भरना चाहते हैं तो। रिवैल्यूएशन का फॉर्म जो है अभी भी अवेलेबल है इग्नू की वेबसाइट पर, आप इग्नू की वेबसाइट से रिवैल्यूएशन का फॉर्म भर सकते हैं। कैसे भरना है उसके ऊपर मैंने पहले जब आई थी रिवैल्यूएशन का फॉर्म उसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई हुई है। सिंपल स्टेप से आप रिवैल्यूएशन का फॉर्म भर सकते हैं। रिवैल्यूएशन के साथ साथ आपके पास एक मौका ये भी होता है कि आप अपनी आंसर शीट को भी मंगवा सकते हैं, अपनी आंसर शीट को भी देख सकते हैं। आप हंड्रेड रुपीज़ पर कोर्स के हिसाब से अपना हंड्रेड रुपीज़ पर सब्जेक्ट के हिसाब से पे करके अपनी जो आंसर शीट है उसको भी देख सकते हैं। लेकिन इसके लिए जो लास्ट डेट होती है वो 30 दिन होती है, यानी कि अगर आपका 1 फरवरी को एग्ज़ाम का result आया तो आप 28 फरवरी या 1 मार्च तक ही अपना उस सब्जेक्ट का जो आंसर शीट है उसको मंगवा सकते हैं और उसको देख सकते हैं। तो आपके पास दोनों मौके होते हैं, आप उसका रिवैल्यूएशन भी करवा सकते हैं और आंसर शीट भी आप खुद से देख सकते हैं कि मुझे किस सब्जेक्ट किस क्वेश्चन में कितने मार्क्स मिले। तो अच्छी बात यह है कि December 2023 का रिवैल्यूएशन का result आ गया है, लेकिन ये पहली अपडेट है। इसका मतलब ये है कि काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जिनका अभी रिवैल्यूएशन का result नहीं आया होगा, आपको इंतज़ार करना है क्योंकि अब रिवैल्यूएशन का रिजल्ट भी December 2023 के theory exam result की तरह अपडेट्स में आएगा। दो या तीन दिन के बाद आपको रिवैल्यूएशन के रिजल्ट की सेकंड अपडेट देखने को मिल सकती है। उसके बाद कुछ दिनों बाद थर्ड अपडेट और इसी तरीके से कम से कम दो से तीन महीने तक आपका रिवैल्यूएशन का रिजल्ट भी इसी तरीके से आता रहेगा। तो अप्रैल एंड या फिर मई के फर्स्ट वीक तक आपका December 2023 का theory exam result complete हो जाएगा और आपका जून या जुलाई तक आपका रिवैल्यूएशन का रिजल्ट भी कंप्लीट हो जाता है। आपके लिए एग्जामिनेशन फॉर्म भी रिलीज कर दिया गया है। जून 2024 का जो भी स्टूडेंट एग्जामिनेशन फॉर्म भरना चाहते हैं उनके लिए लास्ट डेट 31 मार्च 2024 है विदाउट लेट फीस, यानी कि बिना किसी लेट फीस के आप 31 मार्च 2024 तक अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो अगर आपने रिवैल्यूएशन का फॉर्म अभी तक नहीं भरा है और आपको लगता है कि आपका जो theory exam का result आया उसमें कुछ प्रॉब्लम है, उसमें आपको कम मार्क्स मिले, तो आप ज़रूर भर सकते हैं। आपका जो मार्क्स है उनको यहाँ पर रिवैल्यूएशन में नॉर्मली 30 से 40 दिन के अंदर अपडेट कर दिया जाता है। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।